नमस्कार, मैं हूँ सच्चिदानंद वशिष्ठ और सज्जनों, आज आपके सामने ज्योतिष के राजयोगों में से एक rajyog जो कि पंच महापुरुष rajyog कहलाता है। और पंच महापुरुष rajyog ये पाँच ग्रहों से बनता है। क्रमशः रुचक, भद्र, हंस, मालव्य और शशक, ये पाँच rajyog हैं। जो रुचक है ये मंगल के द्वारा बनता है, भद्र बुध के द्वारा बनता है, हंस जो है वो बृहस्पति के द्वारा बनता है और मालव्य शुक्र के द्वारा बनता है और शशक जो है शनि के द्वारा बनता है। अगर कोई भी लग्न है, जैसे कि कन्या लग्न है या मेष लग्न है और उनके मालिक उस kundali के अंदर केंद्र में हो या फिर उच्च का हो केंद्र में ही, तो वो जो है योग, योग उसमें घटित होता है। और ये पंच महापुरुष योगों में से एक एक करके ये योग होते हैं। आपके जीवन में किसी न किसी प्रकार से आपको उस स्तर तक लेकर के जाते हैं। अब मैं आपको एक rajyog की बात करता हूं जो सेकंड नंबर पर आता है, वो है भद्र rajyog. कन्या लगन हो या मिथुन लगन हो, बुध अपने घर के अंदर बैठा हो तो और उच्च का हो, केंद्र के अंदर हो, तो वहाँ पर यह भद्र rajyog की उत्पत्ति होती है। और rajyog rajyog होते हैं, ये फर्श से अर्श पर ले जाने वाले होते हैं, गरीबी से अमीरी की तरफ ले जाने वाले होते हैं, सामान्य जन से असामान्य बना देते हैं, असाधारण बना देते हैं। आइए इस kundali के अंदर आप देखिए, कन्या लगन है और कन्या लगन की kundali में आप देख रहे होंगे लग्न के अंदर बुध भी है और शुक्र भी है। इसमें भी एक rajyog तो बुध ही बना रहा है और दूसरा rajyog इसके अंदर शुक्र और बुध मिलकर के बना रहे हैं। एक केंद्र का मालिक है यानी लग्न का मालिक है बुध, और एक जो है नवम स्थान का मालिक है। तो केंद्र त्रिकोण पतय संबंधेन परस्परम, वहाँ पर rajyog की उत्पत्ति होती है। तो दो दो rajyog हो गए और इनके अंदर अब यहां पर शास्त्र ये कहता है अंगाधीश स्वगेहे, लग्न का मालिक अपने घर में हो तो स्यान्नूनम पुण्यशीलः, ऐसा व्यक्ति पुण्यशील होता है। सकल जनमतः, सब जनमत उसको हासिल होता है। सर्व संपन्न निधानम, हर प्रकार की संपत्ति का स्वामी होता है। ज्ञानी मंत्री च भूपः, ज्ञानी हो, पढ़ा लिखा हो, मंत्री हो, मंत्रणा देने वाला हो, सलाहकार हो या फिर राजा हो। सुरुचिर नयनो, सुंदर आंखों वाला हो। मानवो मानवानाम, मनुष्यों के अंदर अग्रगण्य हो। तो ये हमारे डॉक्टर राधाकृष्ण राधाकृष्णन, इनको जो है कौन नहीं जानता। भारत का जो है नाम इन्होंने ऊंचा किया है, अपने कुल का नाम ऊंचा किया है, पद और प्रतिष्ठा को इन्होंने प्राप्त किया है और इन राजयोगों के कारण से उस गद्दी तक पहुंचे हैं। तो सोचिए इन ग्रह योगों से क्या-क्या बन जाता है। कोई कहे कि जीवन में मैं चाहूं जो कर सकता हूं, असंभव है। चाहना और बात है, होना और बात है, क्योंकि मन चीते नहीं होत है, हर चीते तत्काल। मन का सोचा हुआ कार्य संपन्न नहीं होता, सफल नहीं हो पाता। हर कोई अगर मान लो प्रधानमंत्री बनना चाहे तो क्या बन जाएगा? हर कोई राष्ट्रपति बनना चाहे तो क्या बन जाएगा? हर कोई राजा बनना चाहे तो क्या बन जाएगा? नहीं बन सकता। हर कोई टाटा या अंबानी बनना चाहे तो नहीं बन सकते। उनकी कुंडली के अंदर इस प्रकार के rajyog होते हैं। तो आप भी अपनी कुंडली को देखिए, क्या इस प्रकार का rajyog आपके भी कुंडली के अंदर कहीं कोई rajyog घटित हो रहा है, जो जीवन में कौन सी उम्र में जाकर के वो आपको फल देगा, तो उसकी जानकारी ज्योतिष के माध्यम से प्राप्त होती है। आप जो भी कोई जानकारी चाहें ज्योतिष से संबंधित या वास्तु से संबंधित, तो इन नंबरों के ऊपर आप संपर्क करके कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के कार्यालय की सेवाएं निर्धारित हैं, वो सेवाएं अर्पण करके जो भी आप जानना चाहते हैं जान करके लाभ उठा सकते हैं। नमस्कार।